नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, आईसीआर में आईएआरआई में टेक्नीशियन की एग्जाम होने वाले हैं, उसी के रिगार्डिंग हम social science है वो पढ़ रहे थे। तो उसी में हम अंडरस्टैंडिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट, आर्थिक विकास की जो समझ है वो टॉपिक दे रखा है social science में, उसको हम पढ़ रहे थे। तो उसमें आज हमारी ये अंतिम क्लास रहने वाली है जो इकोनॉमिक्स का जो पार्ट है उसके लिए। तो ये आठ नंबर की क्लास है, इससे पहले सात क्लास हम ले चुके हैं। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी है तो अभी जाकर देख सकते हैं। सभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हमने इसमें करवाए हैं, तो अभी जाकर उनको चेक कर सकते हैं। आज हम जो अंतिम क्लास है हमारी, उसमें हम Consumer Rights को पढ़ेंगे कि उपभोक्ता जो अधिकार होते हैं वो क्या होते हैं। तो उपभोक्ता अधिकार से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे उन सभी को आज हम डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड एक से दो क्वेश्चन है वो जरूर से पूछा जाएगा, क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन है वो आम एग्जाम्स होते हैं, जैसे रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, उनमें भी क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो इस एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछने जाने की बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो आप वीडियो में बने रहिए, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अगर अपने दोस्तों में भी इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिल सके और ऐसे ही प्रकार के जो अच्छे अच्छे वीडियो है वो आपके लिए लेकर आ सकें। तो आज की इस क्लास को हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा इसमें पहला क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया था? जो सूचना का अधिकार जो अधिनियम है, राइट टू इंफॉर्मेशन जो एक्ट है, वो कब पास किया गया था? तो सूचना का जो अधिकार अधिनियम है ये अक्टूबर 2005 में इसको पास किया गया था। कब किया गया था? अक्टूबर 2005 में इसको, ये इस एक्ट को पास किया गया था। डेट भी याद रखेंगे आप, 15 जून। कब? 15 जून 2005 को इस कानून को संसद में पेश किया गया था। वहीं 12 अक्टूबर 2005 को इस कानून को है वो पूरे भारत में लागू कर दिया गया था। 12 अक्टूबर 2005 को इसको संपूर्ण भारत में लागू किया गया था। तो ये आप ये याद रखेंगे। अगला प्रश्न हमारा इसमें, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम या कोपरा वर्ष में अधिनियमित किया गया था। जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो एक्ट बनाया गया था, जिसको शॉर्ट में क्या बोला जाता है, कोपरा बोला जाता है, तो ये कब अधिनियमित या लागू किया गया था? तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो बिल है वो 1986 में संसद में पेश किया गया था और सन 24 दिसंबर, आप डेट भी याद रखेंगे, 24 दिसंबर 1986 को, कब? 24 दिसंबर 1986 को ये जो कानून है, ये एक्ट है, ये पास किया गया और लागू कर दिया गया था। तो 24 दिसंबर 1986, तो 1986 ऑप्शन में है, तो ये सही हो जाए। तो अगला प्रश्न हमारा इसमें, निम्नलिखित में से किसके लिए हॉलमार्क लोगो के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन है, उनमें से बताना है कि हॉलमार्क का जो लोगो है वो किस प्रकार के आइटम, कौन से आइटम के लिए यूज किया जाता है, उस पर एक शुद्धता की प्रमाण है ये देता है हॉलमार्क। तो ये कौन से जो अप्लायंस जो होते हैं उन पर प्रयोग किया जाता है। ये जो होता है ये ज्वेलरी, जो भी आभूषण वगैरह बनाए जाते हैं उन पर इस हॉलमार्क के निशान का प्रयोग किया जाता है। हॉलमार्क जो होता है ये धातुओं से बनी जो वस्तुएं होती हैं, जैसे सोना, चांदी, प्लेटिनम आदि से बनी जो भी वस्तुएं होती हैं, उन पर शुद्धता के प्रमाण के लिए इस जो निशान है, आभूषण, ये जो हॉलमार्क का निशान है उसका प्रयोग किया जाता है। ये जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है BIS, उसके अंतर्गत ये जो इसकी शुद्धता के प्रमाण के लिए इस लोगों को जारी किया गया था। अगला प्रश्न है इसमें, निम्नलिखित में से किस वस्तु पर आईएसआई का निशान देखा जा सकता है? जो आईएसआई इंडियन स्टैंडर्ड जो इंस्टीट्यूट है उसका मार्क है वो कौन से जो आइटम्स होते हैं उन पर प्रयोग किया जाता है? आभूषणों पर किया जाता है, खाद्य तेल या बिजली के उपकरण या फिर अनाज। तो इसका जो निशान है ये प्रयोग किया जाता है जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस जो होते हैं, जो इलेक्ट्रिकल जो उपकरण होते हैं, बिजली के उपकरण, उन पर प्रयोग किया जाता है। जैसे बिजली के जो भी उपकरण हो, जैसे स्विचेस हुए, इलेक्ट्रिकल जो वायर होती है, इलेक्ट्रिकल मोटर्स होते हैं, और जो एल जो किचन के जो सामान होते हैं जैसे एलपीजी जो वाल्व होते हैं, एलपीजी के सिलेंडर होते हैं, उन पर भी इसका निशान का प्रयोग है वो किया जाता है। ये इंडियन स्टैंडर्ड अथॉरिटी जो इंस्टीट्यूट है उसके मार्क है और ये पूर्णतः शुद्धता की इसमें गारंटी है वो प्रदान करता है। अगला प्रश्न हमारा इसमें, निम्नलिखित में से किस दिन को भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो भारत में जो नेशनल कंज्यूमर डे है वो किस दिन मनाया जाता है? तो नेशनल कंज्यूमर डे उसी दिन मनाया जाता है जब जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन बिल है वो पास किया गया था। तो ये कब पास किया गया था? वो पास किया गया था 24 दिसंबर दो उन्नीस सौ छियासी को। कब पास किया गया था? 24 दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को ये प्रोटेक्शन बिल है पास किया गया था। उसी दिन को 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में प्रतिवर्ष है वो भारत में मनाया जाता है। वहीं अगर हम वर्ल्ड में बात करें कि वर्ल्ड कंज्यूमर डे है, विश्व जो उपभोक्ता दिवस है वो कब मनाया जाता है? वो प्रतिवर्ष 15 मार्च को। कब मनाया जाता है? आप ये डेट भी याद रखेंगे क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि प्रतिवर्ष 15 मार्च को जो वर्ल्ड कंज्यूमर डे है वो मनाया जाता है। उन्नीस सौ बासठ से इसकी शुरुआत है वो हुई थी। कब हुई थी? 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ से इसकी शुरुआत है वो प्रतिवर्ष की जाती है कि ये कब मनाया जाता है? 15 मार्च को वर्ल्ड कंज्यूमर डे के रूप में मनाया जाता है और 24 दिसंबर को नेशनल कंज्यूमर डे भारत के संदर्भ में इसको बनाया जाता है। अगला प्रश्न है इसमें, खुद को बचाने के लिए उपभोक्ताओं को क्या करना चाहिए? To protect themselves what do consumer needs. जो कंज्यूमर जो होते हैं, उपभोक्ता होते हैं, उनको खुद की सेफ्टी के लिए क्या करना चाहिए? तो उनको उपभोक्ता जागरूकता होनी चाहिए, कंज्यूमर में अवेयरनेस है वो खुद में जागरूकता होनी चाहिए, तभी वो अपने आप को प्रोटेक्ट है वो कर सकता है। क्योंकि सामान वगैरह खरीदने पर धोखाधड़ी से बचने के लिए उसको खुद को अवेयरनेस या जागरूक होने की जरूरत होती है। तो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा इसमें, उस अदालत का नाम बताइए जिसमें एक उपभोक्ता 40 लाख रुपए के दावे के साथ संपर्क कर सकता है। कोई वो कोर्ट या फिर जो कंज्यूमर कोर्ट है उसका नाम बताना है जिसमें हम 40 लाख रुपए तक का अगर हमारे साथ कोई ठगी हो जाती है तो उसके लिए हम शिकायत है वो कर सकते हैं। तो वो कहाँ पर कर सकते हैं? वो हम जिला उपभोक्ता न्यायालय में, डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट में इसकी शिकायत है वो कर सकते हैं। तो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा। जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं उसमें एक रुपये से लेके हम पचास लाख रुपए तक के जो भी होते हैं शिकायत है वो कर सकते हैं। तो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न हमारा इसमें, निम्नलिखित में से कौन उपभोक्ताओं का अधिकार नहीं है? तो ये चार ऑप्शन है, उनमें से बताना कि कौन सा है एक जो उपभोक्ता कंज्यूमर का राइट नहीं है। सूचना का अधिकार तो है, सूच और सुरक्षा का अधिकार भी उपभोक्ताओं को मिला हुआ है, चुनने का अधिकार भी मिला हुआ है, तो संवैधानिक उपचार का जो अधिकार है ये नहीं मिला हुआ है, तो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा इसमें, संयुक्त राष्ट्र ने उपभोक्ता संरक्षण के लिए संयुक्त राष्ट्र के दिशा निर्देशों को कब अपनाया था? जो यूनाइटेड नेशन है उसने यूएन गाइडेंस है जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन के रिगार्डिंग, तो उसको कब अपनाया था? तो वो अपनाया था 16 अप्रैल 1985 को। कब? 16 अप्रैल, 16 अप्रैल 1985 को ये जो यूएन गाइडेंस थी प्रोटेक्शन, consumer protection act के रिगार्डिंग, उनको अपनाया था। किसने अपनाया था? यूनाइटेड नेशन ने। तो उन्नीस सौ पिचासी ऑप्शन में दे रखा है, तो ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा इसमें, निम्नलिखित में से कौन उपभोक्ता संरक्षण परिषदों का कार्य नहीं है? जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो काउंसिल बनाई जाती है उसका कार्य नहीं है, यह हमें बताना है। तो नहीं आप ध्यान में रखेंगे कि नहीं है। तो इसमें जो ऑप्शन सी है, दुकानदारों द्वारा ठगे जाने पर उपभोक्ताओं को मुआवजा प्रदान करना, तो ये जो कार्य होता है ये कंज्यूमर कोर्ट का होता है, काउंसिल का कार्य ये नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू होता है। जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है, consumer protection act है, वो किन किन चीजों पर लागू होता है? तो ये अचल माल, जो इमूवेबल जो गुड्स होते हैं, मूवेबल गुड्स होते हैं, अचल संपत्ति और स्पेसिफिक गुड्स और जो सर्विसेज होते हैं, और जो ऑल गुड्स एंड सर्विसेज, तो सभी प्रकार के सामान और सेवाओं पर इसको लागू है वो किया जाता है। तो ऑल गुड्स एंड सर्विसेज के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है वो लागू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला फोरम के खिलाफ अपील में की जा सकती है। आपको किसी डिस्ट्रिक्ट फोरम के अगेंस्ट अगर आपको अपील करनी है तो आपको कहाँ जाना होगा? तो डिस्ट्रिक्ट फोरम के अगेन अगर हम अपील करें तो हमें कहाँ पर जाना होता है? हम राज्य मंच पर हमको जाना होता है। कहाँ पर? स्टेट जो फोरम होती है वहाँ पर हमको जाना होगा। तो राज्य मंच ये स्टेट फोरम है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, बाजार में शोषण होने पर उपभोक्ता को निम्नलिखित में से किस न्यायालय में मुकदमा दायर करना चाहिए? कोई भी बाजार में हम अगर हमारे साथ कोई धोखाधड़ी होता है, कोई शोषण होता है, तो हमें कहाँ पर जाना चाहिए? तो बाजार के लिए हमें उपभोक्ता अदालत जो कंज्यूमर कोर्ट जो होते हैं वहाँ पर हमें जाना चाहिए। तो कंज्यूमर कोर्ट है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी भारत में वस्तुओं और सेवाओं के लिए मानक विकसित करती है? तो भारत में जो भी प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं उनके लिए स्टैंडर्ड होते हैं वो कौन सी एजेंसी है वो तैयार करती है? तो ये करती है भारतीय जो मानक ब्यूरो है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है, वो ये मानक है वो तैयार करती है। तो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? वो हुई थी तेईस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को इसकी स्थापना है वो की गई थी। और जो बी आई एस इसको शॉर्ट में बोला जाता है, क्या बोला जाता है? B I S, bureau of Indian standard. तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत उपभोक्ता के पास कितने अधिकार है? तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो एक्ट बनाया गया है उसके अंतर्गत एक कंज्यूमर के पास कितने राइट्स है वो होते हैं? तो एक उपभोक्ता के पास छह अधिकार होते हैं। कौन कौन से अधिकार होते हैं उनको हम देखने वाले हैं आगे कि there are six total six of consumer rights will have been defined the consumer protection bill. मतलब छह प्रकार के अधिकारों के बारे में इसमें बताया गया है कि कौन कौन से अधिकार है वो आप देख सकते हैं। Right to safety, right to inform मतलब सूचना का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, चुनने का अधिकार, और राइट टू बी हियर्ड सुनने का अधिकार, टू बी सिक रीडर का, और कंज्यूमर एजुकेशन। और जो कंज्यूमर एजुकेशन है इसमें उपभोक्ता जो शिक्षा है उसका भी आपको अधिकार है वो दिया गया है। तो टोटल सिक्स टाइप्स के आपको जो राइट्स हैं वो दिए गए, तो इनको आप अच्छे से देख सकते हैं। एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, इस अधिनियम के तहत जिला फोरम के फोरम सदस्य की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। तो कौन सा एक्ट की बात की जाइए, यहाँ पर जो कंज्यूमर एक्ट बनाया गया था 1986 में, उसके बाद में संशोधन किया गया इसमें 2019 में, तो उसकी हम इसमें बात करें तो इसमें बताया गया कि जो भी फोरम बनाई जाती है आपकी जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो फोरम बनाई जाती है तो उस फोरम में कितने सदस्य की जो एज है वो कितनी होनी चाहिए, न्यूनतम एज इसमें पूछी गई है। तो न्यूनतम एज की बात करें तो वो 35 है वो आपकी होनी चाहिए। 35 एज से अगर नीचे है तो आप इसका सदस्य है वो नहीं बन सकते। और मैक्सिमम 65 एज तक आप इसमें वर्किंग कर सकते हैं। 5 ईयर का इसमें एक्सटेंशन तक आप, या फिर 65 ईयर्स अगर आपकी एज है तो आप इसमें तक इसमें कार्य है वो कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसमें रिटायरमेंट है वो दे दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, शिकायत के बारे में सूचित किए जाने के बाद विरोधी पक्ष को कितने दिनों के भीतर जवाब देना होगा? मतलब आप अगर किसी एक फोरम के खिलाफ शिकायत करते हैं, किसी भी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग किसी भी ओपोजिशन पार्टी पर आप शिकायत करते हैं, तो उस शिकायत की रिप्लाई देने के लिए ओपोजिशन पार्टी के पास कितने दिन का समय है वो दिया जाता है। तो ओपोजिशन पार्टी के पास थर्टी डेज का टाइम है वो दिया जाता है। और अगर कंज्यूमर जो फोरम है वो अगर चाहे तो इसमें फिफ्टीन डेज का इंक्रीज कर सकती है, पैंतालीस दिन के लिए भी इसको रोक सकती है। तो इसमें थर्टी डेज है वो इसके लिए सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, जब विक्रेता कीमत में हेराफेरी करता है तो उसे के रूप में जाना जाता है। कोई विक्रेता है, कोई सेलर है, अगर वो किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस में हेराफेरी मैनिपुलेट करता है तो ये किसके अंतर्गत आता है? तो ये आता है प्रतिबंधित व्यापार व्यवहार, जो रिस्ट्रिक्टेड ट्रेड जो प्रैक्टिसेज आता है उसके अंतर्गत इसको माना जाता है। तो ऑप्शन सी है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें 19 नंबर क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा मंच उस व्यक्ति को अपने सदस्य के रूप में पुनः नियुक्त कर सकता है? तो कौन से मंच है या फिर कौन सी फोरम है जो अपने जो सदस्य है उनको पुनः नियुक्त है वो कर सकता है? तो इनमें से कोई नहीं, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इसमें हमारा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, किस फोरम में महिला सदस्य का होना अनिवार्य है? जो कौन सी फोरम है जिसमें एक फीमेल मेंबर है वो होना कंपलसरी है? तो राष्ट्रीय आयोग, राज्य आयोग और जिला आयोग, तीनों में ही महिला सदस्य का होना अनिवार्य है। तो इसमें सॉरी इनमें से कोई नहीं नहीं आएगा, इसकी जगह ऑल ऑफ द अबोव होगा। क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हो जाएगा। तो इनमें जो राष्ट्रीय आयोग होता है, राज्य आयोग और जो डिस्ट्रिक्ट आयोग होता है, उन सभी में जो महिला सदस्य होती है उनका होना अनिवार्य होता है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे कंज्यूमर राइट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।